हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपैरिजन करने जा रहा हूं, वो भी आप लोगों की डिमांड के ऊपर। iPhone 14 Pro Max versus iPhone 15 Plus, iPhone 14 Pro versus iPhone 15। अब यहाँ पे एक साथ चार फोन्स का कंपैरिजन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो फोन जो है सेम है और दूसरे दो फोन जो है वो सेम है, except for battery size and display size. यहाँ पे देख सकते हैं Display साइज दोनों का छोटा है, यहाँ पे Display साइज बड़ा है और बैटरी साइज। लेकिन जो डिफरेंस है, मतलब पिछले साल के प्रो मॉडल और इस साल के नॉन प्रो मॉडल में, वो कंसिस्टेंट रहेगा, वो कॉन्स्टेंट रहेगा। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पे हम 15 प्लस को 14 Pro से कंपेयर करेंगे। अगर वो आपको चाहिए तो वो भी मैं बना के आपको दिखा दूंगा, लेकिन अभी फिलहाल हम कंपेयर करेंगे 14 Pro Max 15 Plus को और 14 Pro 15 को। और इस कंपैरिजन में आपको काफी कुछ सीखने मिलने वाला है कि किस तरीके से इस साल के जो नॉन प्रो मॉडल है वो पिछले साल के प्रो मॉडल के काफी करीब आ चुके हैं और आपका डिसीजन जो मेकिंग प्रोसेस है वो डिफिकल्ट बना दिया है एप्पल ने ये सब करके। Design build quality looks किसके अच्छे हैं, आइए आपको समझा देता हूं। तो ये देखिए 15 है जिसको एप्पल ने फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला बैक ग्लास दिया है और इसका लुक जो है काफी प्रीमियम बनाया है when compare to older models like iPhone 14। और कॉन्टोर्ड साइड्स की वजह से ये जो है काफी कंफर्टेबल टू होल्ड भी हो गया है और देखने में भी काफी प्यारा और प्रीमियम लगता है पहले के मुकाबले। फिर भी दोस्तों प्रो मॉडल तो प्रो मॉडल है और इसका लुक जो है काफी अलग होता है। स्टेनलेस स्टील के साइड के साथ ये ज्यादा प्रीमियम लगता है और ट्रिपल कैमरा का सेटअप भी इसकी प्रीमियमनेस बढ़ाता है। बाकी ये फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला जो ग्लास है ये दोनों में आ चुका है, तो बैक का लुक तो इक्वली प्रीमियम है दोनों का, लेकिन इन हैंड फील जो है ज्यादा प्रीमियम आपको लगेगी 14 Pro Pro Max की और कंफर्ट जो है आपको ज्यादा मिलेगा 15 15 प्लस में, अगर आप बिना केस के इस्तेमाल करोगे तो। लेकिन मजबूती की बात करें दोस्तों तो 15 के बारे में आजकल आप देख ही रहे हैं कितने सारे वीडियोस आ रहे हैं जहां पे ड्रॉप टेस्ट में ये डिवाइसेस जो है फेल हो रहे हैं, खास करके 15 Pro और Pro Max। वहीं पे 14 Pro Pro Max की अगर आप पुरानी वीडियोस देखें ड्रॉप टेस्ट की तो वहां पे आपको पता चलेगा कि ये डिवाइसेस बहुत ज्यादा मजबूत है, क्योंकि इसका जो ग्लास है इसके पीछे एक स्टील की प्लेट है जो कि 15 सीरीज में एब्सेंट है। लेकिन इसका बेनिफिट 15 सीरीज को यह है कि वहां पे रिपेयर कॉस्ट जो है बैक ग्लास टूटने पे वो कम है, लेकिन बैक ग्लास टूटेगा भी आसानी से। वेट की अगर बात करें तो 15 से 14 Pro जो है ये 20 ग्राम हैवी है और 15 प्लस से 14 Pro Max जो है ये भी 20 ग्राम हैवी है। तो अगर आपको हैवी वेट चलता है तो 14 Pro Pro Max जो है डेफिनेटली एक बेटर build, एक बेटर build क्वालिटी और ज्यादा मजबूत और रोबस्ट build के साथ आते हैं। रही बात ip rating की, तो दोनों के अंदर आपको IP67 की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस मिल जाती है, बिंदास पानी में आप इनको भिगा सकते हैं, दोनों ही 6 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंट है। अब Display की बात करते हैं, 15 और 14 Pro में आपको 6.1 इंच का Display और 15 प्लस और 14 Pro Max में 6.7 इंच का Display देखने मिलता है। दोनों ही Display सेम है, सुपर रेटिना XDR Display है, सेम रेजोल्यूशन है और सेम ब्राइटनेस आपको देखने मिलेगी 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस आउटडोर्स में। HDR में भी ब्राइटनेस सेम है और व्यूइंग एंगल्स भी दोनों Display के एग्जैक्टली सेम है, कोई फर्क नहीं है। कंटेंट कंज्यूम करना है, वीडियोस देखना है तो दोनों ही Display पे ये चीज जो है इक्वल प्लेजर देगी आपको। और दोनों ही के अंदर आपको ये डायनामिक आइलैंड देखने मिलता है जो कि पहले सिर्फ प्रो मॉडल्स में आता था, लेकिन अभी के नॉन प्रो मॉडल में भी एप्पल ने दे दिया है। जिन्होंने डायनामिक आइलैंड एक्सपीरियंस नहीं किया है उनको शायद अच्छा लगे ना लगे, लेकिन जिन्होंने एक्सपीरियंस किया उनको अच्छा ही लगता है और बहुत ही फील गुड फैक्टर है उसके अंदर। लेकिन यहाँ पे Display के अंदर दो मेजर फर्क है। एक तो है ये 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला प्रो मोशन Display जो सिर्फ 14 Pro Pro Max में आपको देखने मिलेगा और ये एक वेरिएबल रिफ्रेश रेट वाला Display है। वहीं पे आपको जो 15 और 15 प्लस है उसमें 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला Display देखने मिलता है। तो अगर आप किसी 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के फोन से आ रहे हो तो आपके लिए प्रो मॉडल्स बेटर है। और दूसरा डिफरेंस Display के अंदर है ये ऑलवेज ऑन मोड जो कि 15 15 प्लस में नहीं है, लेकिन 14 14 Pro Max में है। और इसको भी आप दो तरीके से रख सकते हो, एक तो इस तरीके से पूरी ब्लैक स्क्रीन और टाइमिंग, और दूसरा इस तरीके से जहां पे वॉलपेपर थोड़ा विजिबल है। इसके अलावा Display में कोई भी फर्क नहीं है दोनों के। चलिए अब Speakers को कंपेयर करते हैं।
तो ऑडियो टेस्ट हमने किया और इसका रिजल्ट जो है बिल्कुल सिमिलर है, वही 86 87 डेसिबल्स तक ये जा सकते हैं। लेकिन इस साल का जो प्रो मैक्स मॉडल है उसके अंदर जब हमने टेस्ट किया था वो 90 प्लस चला गया था, तो यहाँ पे लाउडनेस ज्यादा है। 15 प्लस या 15 वर्सेस 14 प्रो प्रो मैक्स के अंदर लाउडनेस आपको सेम देखने मिलेगी और बहुत अच्छी है लाउडनेस इसकी। अब बात करते हैं दोस्तों Performance की, क्या आप लूज आउट करते हो इस साल के नॉन प्रो मॉडल को खरीद के पिछले साल के प्रो मॉडल के जगह? तो यहाँ पे देख सकते हैं आप दोनों के अंदर जो है सेम ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट आता है और रैम भी दोनों के अंदर सिक्स जीबी का ही है। और अगर हम बात करें benchmarks की, क्योंकि स्पीड टेस्ट करके कुछ फायदा नहीं है, दोनों सेम ही रिजल्ट निकालने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है 14 Pro और ये है 15, दोनों के benchmarks काफी सिमिलर ही है, 19-20 का फर्क रहने वाला ही है, कभी कोई आगे कभी कोई आगे। और जीपीयू का स्कोर भी आप देखेंगे दोनों डिवाइसेस का तो काफी सिमिलर ही निकल के आने वाला है। तो general performance, day to day task जो भी आप करते हो, वीडियो रेंडर भी अगर आप करते हो तो दोनों में सेम रिजल्ट निकल के आने वाला है, आप Performance में कुछ भी लूज आउट नहीं कर रहे। लेकिन gaming के अंदर आपको फर्क देखने मिलेगा क्योंकि Display जो है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है 14 प्रो प्रो मैक्स में। 14 Pro और प्रो मैक्स के अंदर बीजीएमआई जो है 90 एफपीएस सपोर्ट करता है, लेकिन 15 और 15 प्लस में बीजीएमआई 60 एफपीएस ही सपोर्ट करेगा, Display का रेस्ट्रिक्शन है, ऑब्वियसली बात है। और कुछ गेम्स ऐसे होते हैं जैसे गन्स ऑफ बूम जो आप 120 एफपीएस पे खेल सकते हो, लेकिन 15 15 प्लस पे जब हमने खेल के देखा तो 60 एफपीएस का ऑप्शन है और ये भी बड़ी ऑब्वियस सी बात है। और कंसोल gaming जो 15 प्रो प्रो मैक्स में आने वाली है वो इनमें तो आने वाली है नहीं, तो उसको आप भूल जाना। लेकिन अगर आपको gaming के लिए एक बेटर डिवाइस चाहिए तो मेरे हिसाब से इट इज 14 Pro या फिर 14 Pro Max. और अगर आप हीटिंग के बारे में कंसर्न हो तो एक बात आपको बता दूं, क्योंकि यहाँ पे चिपसेट सेम है, रैम सेम है, जीपीयू वगैरह सारी चीजें सेम है, तो यहाँ पे आपको जो हीटिंग है सभी फोन्स के अंदर वो बराबर ही देखने मिलने वाली है। ऐसा नहीं कि 14 प्रो प्रो मैक्स जो है बहुत ज्यादा हीट होंगे और 15 15 प्लस जो है हीट नहीं होंगे। अब Battery life की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे एमएएच में हम नहीं जाते हैं क्योंकि बहुत ही सिमिलर है सबकी एमएएच कैपेसिटी। हम बात करते हैं एप्पल के फिगर्स की। तो अकॉर्डिंग टू एप्पल iPhone 15 और 14 Pro को जब हम कंपेयर करते हैं बैटरी के हिसाब से, तो 14 Pro जो है तीन घंटे ज्यादा Battery life आपको निकाल के दे सकता है और 15 प्लस और 14 Pro Max के बीच में भी सेम डिफरेंस एप्पल बताता है। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि यहाँ पे जो Display है ये वेरिएबल रिफ्रेश रेट वाला है, तो जब आप जो है ब्राउजिंग करते हो तो 60 हर्ट्ज से कम रिफ्रेश रेट पे भी जा सकता है, या आप कुछ रीड कर रहे हो तब उसको 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट की जरूरत नहीं, तो काफी कम रिफ्रेश रेट पे जाके बैटरी कंजर्व कर सकता है। लेकिन रियल लाइफ में आप देखेंगे तो बहुत ही सिमिलर Battery life आपको देखने मिलेगी इन सब में। जो छोटा मॉडल है वो प्रो के बराबर ही रहेगा और जो बड़ा मॉडल है वो मैक्स के बराबर ही रहेगा। अब यहाँ पे एक और डिफरेंस है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है और वो आपके लिए एक डिसीजन मेकिंग डिफरेंस हो सकता है। आप लोग जानते हैं कि एप्पल ने इस बार ये lightning पोर्ट की जगह अपने 15 सीरीज में ये type c port दिया है। अब ये type c port है ये काफी कमाल की चीज है क्योंकि lightning के लिए एक तो एक्सेसरीज बहुत ही लिमिटेड है और बहुत ही महंगी है। आपको एक एसडी कार्ड भी लगाना है तो एक महंगी एक्सेसरी आपको एप्पल की खरीदनी पड़ती है और सिर्फ lightning केबल एमएफआई सर्टिफाइड से ही वो सही से चार्ज होती है। लेकिन अब type c port के साथ आपको कंप्लीट फ्रीडम मिलता है। एक तो आप किसी भी टाइप सी केबल से अपने आईफोन को चार्ज कर सकते हो, आप किसी भी टाइप सी वाली एक्सेसरी को अपने आईफोन से आईफोन के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। आपको स्टोरेज कम पड़ रहा है, पेन ड्राइव लगाना है तो पेन ड्राइव लगा सकते हो। एक 512 का एसएसडी भी मैंने लगा के देखा, वो भी बड़े आराम से चल रहा था, कनेक्ट हो रहा था। कीबोर्ड कनेक्ट करके देखा, कोई प्रॉब्लम नहीं, कीबोर्ड सीधा यूएसबी से कनेक्ट करके टाइपिंग कर सकते हो। अपने फोन से दूसरे आईफोन को चार्ज कर सकते हो, दूसरे एयरपॉड को चार्ज कर सकते हो, दूसरे एंड्रॉइड फोन को चार्ज कर सकते हो, एप्पल वॉच को भी चार्ज कर सकते हो। और एक यूएसबी सी का हब भी लगा सकते हो जिसमें आप इथरनेट कनेक्ट कर सकते हो या एसडी कार्ड भी रीड कर सकते हो अपने आईफोन से। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम जो है iPhone 15 अपने साथ लेके आया अपने type c port की वजह से। तो अगर आपको type c port का थोड़ा सा भी काम है तो आपको 15 के लिए जाना चाहिए। और आप iPhone 15 को डायरेक्टली किसी भी स्क्रीन से कनेक्ट करके स्क्रीन मिररिंग कर सकते हो, अपने फोटोज वीडियोस बड़े स्क्रीन पे देख सकते हो। लेकिन गाइस ट्रांसफर स्पीड की अगर हम बात करें, अगर आप lightning केबल से ट्रांसफर करते हो कोई फाइल्स, तो यहाँ पे lightning पोर्ट वाला 14 Pro या प्रो मैक्स और 15 और 15 प्लस की ट्रांसफर स्पीड सेम है, क्योंकि दोनों में यूएसबी 2.0 आता है। Camera कंपैरिजन कर लेते हैं दोस्तों फटाफट से। 14 Pro Pro Max में आपको ट्रिपल Camera का सेटअप देखने मिलता है बैक साइड में, और एक लाइडर स्कैनर भी मिलता है जो ऑटो फोकसिंग में मदद करता है। वहीं पे 15 और 15 प्लस के अंदर आपको डुअल Camera का सेटअप मिलता है, जिसके अंदर एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और एक रेगुलर लेंस है आपकी। वहीं पे 14 Pro Pro Max के अंदर आपको टेलीफोटो जूम का ऑप्शन देखने मिल जाता है। दोनों ही फोन के जो कैमराज है, जो मेन कैमराज है, वो 48 मेगापिक्सल के ही है, तो काफी टफ कंपटीशन रहने वाला है। चलिए देखते हैं।
तो दोनों फोन के फ्रंट फेसिंग Camera से आप देख रहे हो ये 4K 30 FPS की वीडियो, 4K 60 FPS भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, 4K 30 भी कर सकते हो, 1080 भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं बात इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप ऑडियो किसमें बेटर आ रही है वो पता कर सके। ऑडियो के सिंबल पे ध्यान देना और यहाँ पे पिक्चर की क्वालिटी भी आपको समझ में आ जाएगी। अगर व्लॉग करते हो इन फोन से तो फील्ड ऑफ व्यू जो है कैसा आपको देखने मिल रहा है, दोनों का मुझे बराबर सा ही लग रहा है और दोनों जो है वो सेम ट्राइपॉड के ऊपर माउंटेड है। हाथ में मैंने पकड़ा हुआ है सेल्फी स्टिक और यहाँ पे मैं वॉक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे सेल्फी वाली वीडियो की क्वालिटी कैसी आपको देखने मिलेगी ये उसका एग्जाम्पल है।
व्लॉगिंग के दौरान ऑडियो क्वालिटी मुझे 14 Pro Max की ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि यहाँ पे नॉइस कैंसलेशन बेटर है। 15 में लाउडनेस ज़्यादा लग रही है, लेकिन नॉइस कैंसलेशन उतना अच्छा नहीं है जितना 14 Pro Max में है। और अगर हम बात करें वीडियो की क्वालिटी की फ्रंट फेसिंग Camera से, तो सिमिलर ही है दोनों के अंदर, बस स्किन टोन का हल्का सा मुझे फर्क लगा, जहाँ पे 15 का स्किन टोन मुझे स्लाइटली बेटर लग रहा है 14 Pro Max के स्किन टोन के मुकाबले। बाकी दोनों की फुटेज जो है ओवरऑल बहुत ही सिमिलर है। और फ्रंट फेसिंग Camera में सिनेमैटिक वीडियो मोड दोनों में ही 4K 30 FPS पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत ही सिमिलर है, 19-20 का फर्क आप बोल सकते हो स्किन टोन में और कलर्स में, बाकी कोई भी डिफरेंस नहीं है। ओवरऑल क्वालिटी बिल्कुल सिमिलर ही निकल के आती है दोनों में।
ये मुझे आप देख रहे हो दोनों फोन के रियर फेसिंग Camera से। अब यहाँ पे जो वीडियो पे तो ध्यान देना है आपको, ऑडियो पे भी ध्यान देना है कि किसमें बेटर ऑडियो निकल के आ रही है। अब दोनों फोन जो है ये रियर फेसिंग Camera से 4K 30, 4K 60 FPS दोनों रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, तो फेयर कंपैरिजन है। लेकिन ऑडियो किसमें आपको बेटर देखने मिल रही है वो भी देख लेना, क्योंकि वीडियो के साथ साथ ऑडियो भी जो है एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिसके ऊपर आपकी वीडियो की क्वालिटी डिपेंड करती है। अगर आप ब्लॉग करते हो, अगर आप यूट्यूब वीडियोस बना रहे हो, तो किसमें आपको बेटर वीडियो और बेटर ऑडियो देखने मिलती है, और ऑडियो इसमें जो है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करती है। तो ऑडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इतनी ज़्यादा बड़बड़ कर रहा हूँ ताकि आप डिसाइड कर सके कि किसकी ऑडियो बेटर है।
और रियर के मेन कैमरा से वीडियो की अगर हम बात करें तो बहुत ही सिमिलर आपको फुटेज नजर आएगी, लेकिन अगर आप बादलों की तरफ देखें तो 14 Pro Max ने स्लाइटली डायनामिक रेंज को बेटर तरीके से मैनेज किया। बाकी जो फुटेज की क्वालिटी है, जो इमेज की क्वालिटी है, कलर्स है, काफी हद तक सिमिलर है और बताना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है कि कौन सा किस फोन का वीडियो है। बस क्लाउड्स की तरफ देख के मुझे 14 Pro Max की फुटेज बेटर लग रही है। यहाँ पे सिनेमैटिक वीडियो मोड 4K 30 FPS दोनों फोन रिकॉर्ड कर सकते हैं। मुझे स्लाइटली बेटर लग रही है 14 Pro Pro Max की जो वीडियो है वो when compare to 15 और 15 प्लस। क्यों ऐसा है? क्योंकि स्लाइटली डिटेल्स और कलर जो है बेटर लग रहे हैं 14 Pro Pro Max में, और जो सेपरेशन है बैकग्राउंड और फोरग्राउंड का सब्जेक्ट का बैकग्राउंड से वो भी जो है बेटर नजर आ रहा है। एज डिटेक्शन भी स्लाइटली बेटर लग रहा है, लेकिन अगेन 19-20 का फर्क है, जमीन आसमान का फर्क नहीं है यहाँ पे। और स्काई भी अगर आप देखेंगे तो स्लाइटली जो एक्चुअल स्काई में क्लाउड्स वगैरह है वो बेटर तरीके से रिप्रेजेंट कर पा रहा है 14 Pro Max. 15 प्लस और 15 जो है इसको नहीं कर पाते इतना अच्छे से। अब एक जूमिंग टेस्ट करके देखते हैं। ये 1x की वीडियो है, जूमिंग टेस्ट लेकर रहा हूँ क्योंकि 3x ऑप्टिकल जूम से क्या बेनिफिट आपको मिलता है वो देखेंगे। 2x पे है दोनों ही फोन में और ये 3x पे है। 3x पे जैसे ही हम स्विच करते हैं तो 15 15 प्लस जो है डिजिटल जूम कर रहे हैं तो यहाँ पे इमेज क्वालिटी ड्रॉप हो जाती है। उसके बाद हम 6x पे जाते हैं जो कि 15 और 15 प्लस का मैक्सिमम जूम है। अब दोनों डिवाइसेस पे जब हम 6x पे चले जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि 14 Pro Max की जो वीडियो है वो बेटर आपको नजर आएगी, ज्यादा बेटर क्वालिटी की है। 15 15 प्लस में ऑलरेडी ग्रेन्स है और उसके बाद आप 14 Pro Max को 9x तक डिजिटली जूम कर सकते हो जो कि 15 15 प्लस में पॉसिबल नहीं है। तो इसमें विनर 14 Pro Max ही है। 4K 30 FPS में वीडियो स्टेबलाइजेशन में बेटर निकल के आ रहा है 14 Pro Pro Max. 15 और 15 प्लस में आपको काफी शेकी इमेज देखने मिल रही है। तो यहाँ पे 15 15 प्लस जो है रेगुलर मोड में तो इतना खास काम नहीं कर रहा है। अभी एक्शन मोड ट्राई करते हैं। एक्शन मोड के अंडर जो है दोनों ही 2.8K में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और काफी सिमिलर फुटेज आपको देखने मिलेगी, लेकिन स्टेबलाइजेशन के मामले में 14 Pro Max जो है और 14 Pro जो है विनर है इसमें भी। यहाँ पे तो कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं है गाइस। मैक्रो वीडियो ये सपोर्ट ही नहीं करता 15 और 15 प्लस। 14 Pro और Pro Max पे आप मैक्रो वीडियोग्राफी कर सकते हो, तो रिजल्ट आपके सामने है। रही बात ऑटो फोकसिंग की, तो यहाँ पे आपको डिफरेंस तो ज्यादा देखने नहीं मिलेगा, लेकिन लाइट जितनी लो होती जाएगी उतना बेटर परफॉर्म करेंगे 14 Pro और Pro Max, क्योंकि इनमें एक लाइडर सेंसर आता है, ऑटो फोकसिंग में हेल्प करता है वो। नाइट टाइम में इंडोर लाइटिंग में सेल्फी वीडियो यहाँ पे देख सकते हैं आप दोनों के बीच में कंपैरिजन। ग्रेनी फुटेज तो दोनों में ही आई है, लेकिन लेंस फ्लेयर की अगर बात करें तो वो 15 में जो है ना के बराबर है, 14 Pro Max में काफी ज्यादा आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे स्लाइटली इंप्रूवमेंट किया है 15 के फ्रंट फेसिंग कैमरा में लेंस फ्लेयर के मामले में। और रियर फेसिंग कैमरा में सेम सिनेरियो के अंदर आप देखेंगे तो अगेन लेंस फ्लेयर आपको 15 में काफी कम नजर आ रहा है। तो 14 Pro Max में लेंस फ्लेयर का इशू आज भी मौजूद है और ये कभी ठीक नहीं होगा सॉफ्टवेयर वगैरह से, ये हार्डवेयर प्रॉब्लम है। बाकी फुटेज की जो क्वालिटी है दोनों में वो बहुत ही ज्यादा सिमिलर है, इसमें डिफरेंस बताना नामुमकिन ही समझ सकते हैं आप, बस लेंस फ्लेयर का ही यहाँ पे डिफरेंस है। स्टिल फोटोग्राफी कंपेयर करते हैं, शुरू करते हैं सेल्फी के साथ। तो दोनों फोन का जो रेजोल्यूशन है सेल्फी कैमरा का वो सेम है और रिजल्ट भी यहाँ पे सेम ही निकल के आता है। चिपसेट भी दोनों में सेम है, तो प्रोसेसिंग भी मुझे लगता है सेम ही हो रही है, यहाँ पे कोई डिफरेंस मुझे नजर नहीं आ रहा except for slight difference in colour. और सेल्फी में पोर्ट्रेट में भी आपको सिमिलर परफॉर्मेंस दिखेगा, लेकिन स्किन टोन में मामूली सा फर्क है और कपड़े के कलर में भी आप देखेंगे तो मामूली सा फर्क है। बाकी डिटेल्स वगैरह इक्वल जैसे ही कैप्चर किया है, लेकिन स्लाइट मुझे यहाँ पे एज लग रहा है 15 15 प्लस के फ्रंट फेसिंग Camera में। एज किस मामले में? एज डिटेल्स के मामले में। बाकी सेपरेशन वगैरह जो है एज डिटेक्शन दोनों में सही है, एक जैसा ही है। ये रियर Camera की मेन सेंसर की फोटो है और दोनों ही 48 मेगापिक्सल पे फोटोज ले सकते हैं। बहुत ही सिमिलर फोटो जो है यहाँ पे निकल के आई है। डिफरेंस बताना थोड़ा सा मुश्किल ही है, बस स्लाइटली कलर में आपको डिफरेंस देखने मिलेगा। यहाँ पे 14 Pro Pro Max के कलर स्लाइटली आपको डार्कर शेड पे दिखेंगे और ज्यादा वाइब्रेंट दिखेंगे। वहीं पे 15 15 प्लस के स्लाइटली लाइटर नजर आ रहे हैं। ये जो फोटो है ये हमने 2x पे लिया है और दोनों ही में 2x जो है वो 48 मेगापिक्सल के सेंसर में क्रॉप इन करके 12 मेगापिक्सल की फोटो के साथ ली जाती है। यहाँ पे मुझे स्लाइटली बेटर फोटो जो है ये 15 15 प्लस वाली नजर आई। लेकिन अब जो है गेम जाता है फेवर में 14 Pro Pro Max के, क्योंकि यहाँ पे 3x ऑप्टिकल जूम के साथ ये फोटो ली गई है। आपको देखने में हो सकता है 15 15 प्लस की फोटो बेटर लगे उसके कलर्स की वजह से, लेकिन एक्चुअल फोटो जो बेटर आई है वो 14 Pro Pro Max वाली आई है, क्योंकि इसमें डिटेल्स जो है और क्वालिटी जो है बहुत ज्यादा है when compare to 15 15 plus. और कलर्स आप स्लाइटली ट्वीक भी कर सकते हैं, लेकिन क्वालिटी वापस नहीं लेके आ सकते, डिटेल्स नहीं लेके आ पाएंगे। अब ये 1x पे हमने पोर्ट्रेट फोटो लिया है रियर Camera से दोनों ही फोन्स पे। कलर के डिफरेंस के अलावा मुझे और कोई डिफरेंस यहाँ पे महसूस नहीं हो रहा, बहुत ही सिमिलर पिक्चर है। 2x पोर्ट्रेट भी दोनों फोन ले सकते हैं डिजिटली क्रॉप इन करके। और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो बहुत ही सिमिलर फोटो निकल के आई है, बस 19-20 का जो फर्क है वो कलर के अंदर है और स्किन टोन के अंदर है। लेकिन यहाँ पे गेम अगेन आ जाता है 15 Pro Pro Max के फेवर में, क्योंकि यहाँ पे 3x में भी पोर्ट्रेट फोटोज आप ले सकते हैं इससे, जो कि 15 15 प्लस में पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पे इसकी जो क्वालिटी है वो कंप्लीटली नेक्स्ट लेवल है when compare to 15 15 plus. इस फूल की फोटो मैंने जो है थोड़ी दूर से लिया है और यहाँ पे जो बेटर फोटो आई है वो 15 15 प्लस वाली आई है, लेकिन क्योंकि इसमें मैक्रो मोड नहीं है, मैक्रो फोटोज वो नहीं ले सकता, तो यहाँ पे डेफिनेटली जो विनर है वो iPhone 14 Pro Pro Max ही है। तो ये काफी एक बड़ा let down मुझे लगता है नॉन प्रो मॉडल में मैक्रो मोड नहीं देने वाला। नाइट मोड में ये बिल्डिंग की मैंने फोटो ली है और इसके अंदर आप देख सकते हो कि लेंस फ्लेयर जो है ये 14 Pro Max में बहुत ज्यादा आपको देखने मिल रहा है। और ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे जो वायर गई हुई है उसके साइड में भी आपको एक छोटा सा यूएफओ नजर आ रहा है। एक्चुअली वो यूएफओ नहीं है, वो लेंस फ्लेयर ही है जो नीचे की लाइट को ऊपर आसमान में मुझे फिर से दिखा रहा है। तो 15 और 15 प्लस के अंदर एप्पल ने बहुत अच्छा काम किया है लेंस फ्लेयर को रिड्यूस करने का। बाकी इमेज की क्वालिटी दोनों की सेम ही आपको देखने मिलेगी ये वाली फोटो में नाइट मोड में। ये फोटो अगर आप देखें इस मंदिर की, तो यहाँ पे भी आपको लेंस फ्लेयर का इशू जो है 14 Pro Max में बहुत ज्यादा देखने मिलेगा। 15 के अंदर काफी हद तक रिड्यूस कर दिया है। बाकी इमेज की क्वालिटी जो है दोनों के अंदर सेम ही निकल के आती है नाइट मोड के अंदर। रियर फेसिंग Camera में इंडोर लाइटिंग के अंदर, आर्टिफिशियल लाइटिंग के अंदर ये फोटो आपको देखने मिलेगी, जिसमें फोटो की क्वालिटी डिटेल्स काफी हद तक आपको सिमिलर ही देखने मिलेंगे। लेकिन अगेन जो फर्क है यहाँ पे वो प्रोनाउंस लेंस फ्लेयर का ही है। और सेल्फी की इमेज में भी जो है सिमिलर ही आपको क्वालिटी और डिटेल्स देखने मिल जाएगी except for lens flare. Camera comparison आपने देखा, क्या समझ में आया आपको? जो भी आपको समझ में आया, कौन सा बेटर आपको लगा या कोई फर्क लगा ही नहीं, जो भी आप सोचते हैं कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं। एक Camera के अंदर एक और डिफरेंस है, वो है प्रो रेस वीडियो और प्रो रेस फोटो का, जो सिर्फ आप 14 Pro Pro Max पे निकाल सकते हो और 15 15 प्लस पे नहीं। लेकिन इससे फर्क क्या पड़ता है, अगर आप प्रोफेशनली फिर वीडियो बना रहे हो, कलर ग्रेडिंग कर रहे हो या फोटोज को कलर ग्रेडिंग कर रहे हो, तब आपके लिए बेनिफिशियल रहता है। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हो तब आपको शायद कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर फर्क किस चीज में पड़ेगा, जो अभी आपने Camera कंपेरिजन देखा उसमें आपको पड़ेगा, तो उस पर ध्यान देना। अब storage variants की बात करते हैं, pricing की बात करते हैं, तो बिल्कुल सेम storage variants आपको मिलते हैं एक्सेप्ट फॉर वन वेरिएंट। 15 15 प्लस में आपको 128, 256, 512 मिलता है। 14 Pro Pro Max के अंदर आपको 128, 256, 512 और 1 टेराबाइट भी मिलता है। तो 1 टेराबाइट लेना है तो 14 Pro Pro Max के लिए जाना पड़ेगा, लेकिन 15 15 प्लस के अंदर आप पेन ड्राइव लगा सकते हैं, तो वो भी एक जबरदस्त ऑप्शन है। अब pricing की बात करते हैं गाइस, तो pricing देखिए अभी 15 और 15 प्लस का pricing जो ऑफिशियल है एप्पल की तरफ से वो है 15 के लिए 79,900 यानी कि 80,000 और 15 प्लस के लिए 89,900 यानी कि 90,000। वहीं पे 14 Pro Pro Max का pricing अब ऑफिशियल कुछ रहा नहीं है एप्पल की तरफ से। वैसे 129,900 और 139,900 में इनका ऑफिशियल प्राइस था एप्पल की तरफ से, लेकिन क्योंकि 15 Pro Pro Max निकाला है उन्होंने तो इसका pricing हटा ही दिया है। अब आपकी मर्जी है, आपको ये फोन जो है ग्लोबल वाले आप लेते हैं तो कितने प्राइस में मिलते हैं, हो सकता है 80 में मिल जाए, हो सकता है 90 में मिल जाए, हो सकता है 1 लाख में मिल जाए। तो अगर आपको ग्लोबल वाला लेना है तो आप वो ले सकते हो, लेकिन बिल वगैरह प्रॉपर ले लेना वरना आपको वारंटी का प्रॉब्लम आ सकता है इंडिया में। और अगर आपको ऑफिशियल एप्पल के ऑथराइज रीसेलर से लेना है एट द बेस्ट प्राइस तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं ड्रॉप कर दूंगा, वहां से आप परचेज कर सकते हो और उस पर भी वो कुछ डिस्काउंट रन कर रहे हैं। रही बात 15 और 15 प्लस की, तो उसके लिए भी मैं लिंक ड्रॉप कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और एप्पल ऑथराइज रीसेलर से आप ये मॉडल्स भी खरीद सकते हैं और इनकी बहुत ज्यादा डिमांड है जितना मुझे पता चला है अभी। तो आप एक फॉर्म है उसको फिलअप करके रख सकते हैं और जो भी मॉडल आपको लेना है 15 की पूरी सीरीज में से, चाहे वो 15 हो, 15 प्लस हो या फिर 15 Pro Max हो, आप उस फॉर्म को फिल करके अपना इंटरेस्ट बता सकते हो। वो लोग खुद आपको कॉन्टैक्ट करके आपको किस तरीके से परचेज मेक करना है और कब आपके लिए अवेलेबल होगा वो फोन वो बता देंगे। बाकी 14 Pro और Pro Max की pricing के अंदर कुछ अपडेट आता है, कुछ नए ऑफर्स आते हैं, तो ये वीडियो तो वापस मैं बना नहीं पाऊंगा, लेकिन वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर अपडेट कर दूंगा और इनके लिंक्स वहीं पर रहेंगे आपको बेस्ट pricing के, तो वो लिंक्स चेकआउट जरूर करना आप कभी भी। तो आपके हिसाब से कौन सा है विनर दोस्तों, iPhone 14 Pro Pro Max या iPhone 15 15 Plus? मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.